नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में आप लोगों के लिए UPSSSC VDO RE-EXAM 2023 के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट नौवां लेकर आया हूं और इस प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत हम लोग हिंदी के 50 क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज की इस क्लास के। यहाँ पे गद्यांश दिया गया है दोस्तों हिंदी का पहला, इसे आप पढ़ लीजिए। दूसरों को स्नेह देना और उनका सम्मान करना सामाजिक सफलता का एकमात्र मंत्र है। जीवन में सुख, शांति और उन्नति चाहने वाले प्रत्येक महत्वाकांक्षी का सबसे पहले यही सीख धारण करनी चाहिए। युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ में कृष्ण ने लोगों के स्वागत की जिम्मेदारी ली और बदले में वे उस यज्ञ के सर्वाधिक पूज्य व्यक्ति माने गए। ईसा मसीह, गौतम बुद्ध, महावीर, महात्मा गांधी जैसे महापुरुषों में रंज रंच मात्र भी अभिमान न था। उन्होंने सदैव दूसरों को महत्व दिया और वे स्वयं ही महान बन गए। मान सम्मान का मूल्य चुकाना असंभव है। अतः विद्यार्थी जीवन का भी प्रथम पाठ यही है कि वह गुरु के प्रति सच्चे सम्मान का भाव अपने हृदय में पैदा करें, अन्यथा उसकी विद्या निष्फल है। उपर्युक्त गद्यांश के आधार पर निम्न प्रश्न के उत्तर दीजिए। तो गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक बताइए दोस्तों। तो इस गद्यांश का शीर्षक क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक सम्मान है दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर है। निर्देश दिया गया है दोस्तों, अधोलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर प्रश्न संख्या दो से पाँच तक नीचे दिए गए प्रश्नों के सही उत्तर लिखिए। तो यहाँ पे नीचे दोस्तों गद्यांश दिया गया है, इसे भी आप पढ़ लीजिए। प्राचीन काल में नारी का स्थान समाज में अग्रगण्य था। ऐसा कहा जाता था कि नारी, जहाँ नारी की पूजा होती है वहाँ देवताओं का निवास होता है। मध्य भारत के काल में नारी का पतन शुरू हुआ। मध्यकाल तक तो नारी दासी या गुलाम बन गई, चार दीवारी में कैद हो गई। किंतु 19वीं शताब्दी में राजा राम मोहन राय, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती आदि समाज सुधारकों ने नारी जगत की काया पलट दी। नारी उत्थान की ओर बढ़ती गई। आज आधुनिक नारी ने जमीन से लेकर आसमान में अपना कब्जा जमाया है। नारी तू नारायणी उक्ति को सिद्ध कर दिया है। वास्तव में देखा जाए तो नर और नारी एक रथ के दो पहिए हैं। रथ को सुयोग्य ढंग से चलाने के लिए दोनों में संतुलन होना चाहिए। शिक्षित नारी परिवार की उद्धारक है। प्रत्येक घर में नारी का सम्मान होना चाहिए। समाज में प्रचलित कुप्रथाओं से लड़ना अनिवार्य है। नारी ने अपना स्थान जो प्राप्त किया है उसे मजबूत बनाने के लिए नर और नारी दोनों को तत्पर रहना चाहिए। तो ये रहा दोस्तों गद्यांश। इससे संबंधित नीचे दिए गए क्वेश्चंस को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, प्राचीन काल में नारी का स्थान क्या था? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो प्राचीन काल में नारी का स्थान प्राचीन काल में नारी का स्थान अग्रगण्य था। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्ड है, नारी तू नारायणी की सही व्याख्या क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा नारी नारायणी की तरह पूजनीय है। ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों, उपर्युक्त गद्यांश का उचित शीर्षक होगा। दिए गए ऑप्शंस में से इसका उचित शीर्षक क्या होगा दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नारी तू नारायणी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, देश का उद्धार कैसे होगा? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो नारी को समान समान स्थान देने से, देश का उद्धार नारी को समान स्थान देने से होगा दोस्तों। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्स है, यदि कोई पत्र सभी संबंध कार्यालयों को प्रेषित किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उसे परिपत्र कहते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, कार्यालय आदेश किसके लिए निकाले गए आदेशों की सूचना है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सभी विकल्प सही हो जाएंगे दोस्तों, मंत्रालय के लिए, संबंध विभाग प्रभाग के लिए, अनुभव के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, अधिसूचना प्रकाशित होती है किसमें होती है दोस्तों? दिए गए ऑप्शंस से आपको सही आंसर का चयन करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, अधिसूचना प्रकाशित होती है सरकारी गजट में, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्न में से कौन संक्षेपण का भेद है? संक्षेपण का इनमें से कौन सा भेद है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी है। संक्षेपण स्वतंत्र विषय का संक्षेपण हो, प्रवाही प्रवाह या प्रवाहमान संक्षेपण, तालिका संक्षेपण हो, तो उपयुक्त सभी इसका सही जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर टेन है, हिंदी भाषा की वर्णमाला में कितने वर्ण होते हैं? हिंदी हिंदी भाषा की वर्णमाला में कितने वर्ण हैं आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा फिफ्टी टू है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन है, हिंदी में कौन सा व्यंजन काकल्य कहा जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हा काकल्य कहा जाता है। हिंदी में हा वर्ण काकल्य कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, मात्रा स्वर को क्या कहते हैं? तो मात्रा स्वर को क्या कहते हैं दोस्तों? तो मात्रा स्वर को समरूप ग्रेफीम कहते हैं, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? तो दही बताना है आपको। ऑप्शन ए दिया गया स्त्रीलिंग है, ऑप्शन बी है पुल्लिंग है, ऑप्शन सी है नपुंसक लिंग है, ऑप्शन डी उभयलिंग है।
तो लिंग की दृष्टि से दही पुल्लिंग शब्द है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में पुल्लिंग शब्द नहीं है, दिए गए ऑप्शन से आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, नकल। नकल पुल्लिंग शब्द नहीं है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या है? तो दाता शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या बनेगा दोस्तों? तो ऑप्शन सी यहाँ हो जाएगा सही जवाब, दात्री बनेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, तपस्वी का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो तपस्वी का स्त्रीलिंग बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तपस्विनी होगा। तपस्वी का स्त्रीलिंग तपस्विनी बनेगा दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, उच्चारण का संधि विच्छेद होगा। उच्चारण का संधि विच्छेद क्या होगा? तो उच्चारण का सही संधि विच्छेद हो जाएगा दोस्तों, उत प्लस चारण बराबर उच्चारण होता है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्न में संधि है, इसमें आपको संधि बताना है। एतन मुरारी, एतन मुरारी में आपको संधि बतानी है दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है व्यंजन संधि है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर नाइन है, नाइनटीन है दोस्तों, निह प्लस पाप में कौन सी संधि है? तो निह प्लस पाप में संधि बतानी है दिए गए ऑप्शन में से। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, विसर्ग संधि है दोस्तों। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, इनमें से कौन स्वर संधि का भेद नहीं है? दिए गए ऑप्शन में से आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विसर्ग संधि स्वर संधि का भेद नहीं है। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है दोस्तों, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनिए। सूची फर्स्ट एक तरफ दी गई है, सूची सेकंड एक तरफ दी गई है, एक तरफ शब्द है, दूसरी तरफ समास है। तो यहाँ पे आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। ए का सेकंड, बी का फर्स्ट और सी का फोर, डी का थर्ड, इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। तो सी का यहाँ पे सेकंड है, देश विदेश, देश और विदेश, तो यहाँ पे दोस्तों इसका मिलान हो जाएगा। फर्स्ट का विदेश गमन का हो जाएगा सेकंड से, तत्पुरुष समास से हो जाएगा। और ऑप्शन बी का जो हो जाएगा गिरधर बहुव्रीहि समास से मिलान हो जाएगा। और सी का जो मिलान हो जाएगा देश विदेश द्वंद्व से हो जाएगा और यथा शीघ्र अव्ययी भाव से इसका मिलान हो जाएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, धीरे धीरे में कौन सा समास है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो धीरे धीरे में अव्ययी भाव समास है दोस्तों, धीरे धीरे अव्ययी भाव समास।
ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, संन्यास शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो संन्यास शब्द में कौन सा उपसर्ग है, दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, सम उपसर्ग है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, निर्गुण शब्द में उपसर्ग है। तो निर्गुण शब्द में उपसर्ग बताना है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निर हो जाएगा, निर उपसर्ग हो जाएगा निर्गुण में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 है, खिलौना शब्द में मूल शब्द है। तो खिलौना में मूल शब्द क्या है दोस्तों? तो खिलौना शब्द में मूल शब्द खेल है, ऑप्शन बी सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 26 है, पांडव शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो पांडव शब्द में दोस्तों आपको प्रत्यय बताना है किस, तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे 26 का क्वेश्चन नंबर हो जाएगा ऑप्शन बी, तद्वित प्रत्यय है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तो तत्सम शब्द का चयन करना है दिए गए ऑप्शन में से, तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा निम्ब, निम्ब तत्सम शब्द है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा नेह, नेह तत्सम शब्द नहीं है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 29 है, गमला और आल्पीन किस भाषा के शब्द हैं? तो गमला और आल्पीन किस भाषा के शब्द हैं दोस्तों? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, पुर्तगाली भाषा के शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर 30 है, शैशव शब्द से बना संज्ञा शब्द है। तो शैशव शब्द से बना संज्ञा शब्द कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा है। क्वेश्चन नंबर 31 है, संज्ञा का भेद नहीं है, कौन सा नहीं है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, निजवाचक संज्ञा का भेद नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32 है, जो सर्वनाम शब्द वक्ता, श्रोता अथवा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है संबंधवाचक सर्वनाम, ऑप्शन बी है पुरुषवाचक सर्वनाम, ऑप्शन सी है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, ऑप्शन डी है निजवाचक सर्वनाम। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, अनिश्चयवाचक सर्वनाम का कारण कारक बहुवचन रूप होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, किन्हीं से, इसका बहुवचन रूप होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 है, योग्य व्यक्ति ही पहचाना जाता है, वाक्य में योग्य शब्द क्या है? तो योग्य शब्द क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुणवाचक विशेषण है योग्य। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35, सरीखा शब्द में विशेषण है। तो सरीखा शब्द में विशेषण आपको बताना है कौन सा विशेषण है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय क्या है?
तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, अत्यंत हो जाएगा। अत्यंत क्रिया विशेषण अव्यय है दोस्तों, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित शब्दों में से एक विशेषण नहीं है, उसका चयन करना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, गर्व। गर्व एक विशेषण शब्द नहीं है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है, रेखांकित शब्द में शब्द को पहचानिए। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन ए, संबंध सूचक अव्यय है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, कौन सा शब्द अव्यय नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही आंसर का चयन करना है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, किसे। कौन सा शब्द अव्यय नहीं है, किसे अव्यय शब्द नहीं है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर फोर्टी है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय है। तो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, इतना परिमाणवाचक क्रिया विशेषण अव्यय है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, इनमें से कौन सा निपात का भेद है? तो निपात बताना है आपको, निपात का कौन सा भेद है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी, तुलना बोधक, आदर बोधक, प्रश्न बोधक, ये सभी निपात के भेद हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है दोस्तों, कौन सा शब्द घर का पर्यायवाची है? तो घर का पर्यायवाची आपको बताना है दिए गए ऑप्शन में से। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, घर का पर्यायवाची गेह है दोस्तों, ऑप्शन डी सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, दुर्गा का पर्याय बताइए। तो दुर्गा का पर्याय क्या बनेगा दोस्तों? तो दुर्गा का पर्याय हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, धात्री बनेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, अपसरण का विलोम बताइए। तो अपसरण का विलोम क्या होगा दोस्तों? तो अपसरण का विलोम अभिसरण हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है, रथी का विलोम है। तो रथी का विलोम क्या है दोस्तों? तो रथी का विलोम बिरथी होता है, ऑप्शन सी सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, प्राकार और प्रकार शब्द युग्म का सही अर्थ है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्राकार का मीन्स होता है चार दीवारी और प्रकार का किस्म होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, अन्न और अन्य शब्द युग्म का सही अर्थ है। तो कौन सा सही अर्थ है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अन्न मीन्स अनाज होता है और अन्य का मतलब दूसरा होता है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, हड़ौती बोली कहाँ बोली जाती है? तो हड़ौती बोली कहाँ बोली जाती है? तो हड़ौती बोली राजस्थान में बोली जाती है, ऑप्शन ए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, कौन सा शब्द शुद्ध है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको चयन करना है। तो यहाँ पे ऑप्शन सी परिणत इस प्रकार से लिखा जाता है, परिणत शब्द शुद्ध है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी और अंतिम क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट का। प्रधानमंत्री के भाषण की श्रुतिलिपि उसने उसी समय ले ली। रेखांकित शब्द का शुद्ध रूप है, तो शुद्ध रूप का चयन करना है श्रुति लिपि का, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी श्रुत लिपि। इस तरह से दोस्तों इसका सही रूप बनेगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों ये रहे हिंदी के 50 क्वेश्चंस को आपने देखा और आपने प्रैक्टिस की। दोस्तों आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।